तो पिछले पार्ट में बर्ड डीमन क्लैन के लीडर ने प्रिंसेस के ऊपर अटैक किया था, लेकिन तभी हाओचेन ने वहां पर आकर उसे बचा लिया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो इस बात से हाओचेन के ऊपर काफी गुस्सा हो गया होता है और फिर वो अपने लोगों से कहता है कि तुम वहां पर खड़ा होकर देख क्या रहे हो और तुम उसके ऊपर अटैक करके उसे मार क्यों नहीं देते। तब इसकी बात सुनकर वे सभी हाओचेन के ऊपर अटैक करने के लिए आने लगे थे, जिसके बाद हाओचेन कहने लगता है कि यह भी तो असल में लेवल सेवन में है और फिर वो सियाओ से पूछता है कि प्रिंसेस के स्पेल को कंप्लीट होने में और कितना टाइम लगेगा। तब इस पर सियाओ से कहती है कि शायद इसमें और कुछ मिनट का टाइम लगेगा, जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन बर्ड डीमन क्लैन के लीडर का भी सामना करने के लिए रेडी हो गया था और इसी के साथ वो बाकी सबसे कहता है कि तुम सभी अपने जगह पर बने रहना और इसके बाद वो इन दोनों के साथ में फाइट करने के लिए शायर को भी अपने साथ में बुलाता है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि इनके बीच में फिर से बहुत ही शानदार फाइट होने लगी थी, लेकिन हाओचेन अकेले होने के वजह से अभी भी इनके सामने कमजोर पड़ रहा था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वो बर्ड डीमन फिर से प्रिंसेस के तरफ जाने की कोशिश करता है, लेकिन हाओचेन ने अपने ट्रैक्शन पावर का यूज करके इसे वापस खींच लिया था और फिर इसके बाद वो हानियू से भी अपने पावर का यूज करने के लिए कहता है। तब इसकी बात सुनकर हाओचेन भी अपने लाइट ग्रेविटी पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है और इस तरह से उसने इसे आगे जाने से रोक दिया था। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन प्रीडेटर को भी प्रिंसेस के पास जाने से रोक देता है और अब इसी के साथ वो इन दोनों लीडर को लेकर बैरियर से बाहर आ गया था। तब यह देख प्रीडेटर परेशान होते हुए कहता है कि आखिरकार यह किस प्रकार का बैरियर है और फिर बर्ड डीमन हाओचेन से कहता है तुम्हें क्या लगता है कि तुम अकेले हमारा सामना कर पाओगे, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि हम तुम्हें केवल एक मिनट में मार देंगे। तब इस पर हाओचेन उससे कहता है तुम्हें क्या लगा कि मैं यहाँ पर अकेले हूँ। और इसके बाद हम देखते हैं कि हाओयू और शायर भी इसकी मदद करने के लिए यहाँ पर आ गए थे। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि यहाँ का सीन काफी खतरनाक हो गया था और वे तीनों अपने अपने पावर का यूज करके इन दोनों का सामना करने के लिए रेडी हो गए होते हैं। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि उन दोनों डीमन लीडर को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और वे भी इनके ऊपर अटैक करने के लिए आने लगते हैं। तब यह देख हाओचेन हाओयू से कहता है कि सबसे पहले तुम अपने केओस एलिमेंट का यूज करो ताकि उसका यूज करके हम उनको कमजोर बना सकें। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओयू भी तुरंत अपने केओस एलिमेंट का यूज कर देता है, जिसके वजह से अब उन डीमन लीडर की मैजिक एनर्जी कम होने लगी थी और इस बात के वजह से वे काफी परेशान हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन ने हाओयू के पावर को भी अपने साथ में मर्ज कर लिया था और अब इसका यूज करके वो प्रीडेटर के ऊपर अटैक करने लगता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से वो प्रीडेटर काफी हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि वो अचानक से लेवल सिक्स के पीक पर कैसे आ गया। तभी बर्ड डीमन भी कहने लगता है कि तुम अपने इस छोटे से चालाकी का यूज करके हमारे साथ में फाइट करना चाहते हो, लेकिन क्या सच में तुम्हें लगता है कि इस तरीके से तुम लेवल सेवन वाले डीमन को हरा पाओगे। तब यह देख हाओचेन ने अपने डिवाइन शील्ड के पावर का यूज करके इसके अटैक को रोक लिया था और अब इस तरह से वो इसे भी बहुत शानदार टक्कर देने लगता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि शायर भी अब इसके साथ में मिलकर इनके ऊपर अटैक करने लगी थी, और वे सबसे पहले इनमें से एक के ऊपर अटैक करके इनको मार देना चाहते थे। जिसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों सबसे पहले प्रीडेटर के ऊपर अटैक करने लगते हैं और दोनों अपने अपने पावर का यूज करके एक साथ में इन दोनों के ऊपर अटैक करने लगते हैं। अब इनके एक साथ में फाइट करने के वजह से वो प्रीडेटर इनका कुछ नहीं कर पा रहा था और अब इस तरह से वे दोनों इसे बहुत ही बुरे तरीके से जख्मी करने लगते हैं। तभी इसी बीच हाओचेन अपने होली स्वॉर्ड का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है और इस तरह से उसने प्रीडेटर को जख्मी करके नीचे गिरा दिया था। लेकिन अब इस बात से खुद प्रीडेटर भी हैरान हो गया होता है और फिर कहने लगता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है और मैं इनके सामने इतने आसानी से कैसे हार सकता हूँ। लेकिन तभी हम देखते हैं कि शायर अपने पावर का यूज करके इसे मारने के लिए रेडी हो गई थी और फिर वो तुरंत अपने अटैक का यूज करके इसके बॉडी के टुकड़े टुकड़े कर देती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब इस बात से बॉडी डीमन क्लैन का लीडर भी पूरी तरह से हैरान हो गया था, जिसके बाद हाओचेन उससे कहता है कि अगर तुम अपने सभी डीमन को लेकर यहाँ से चले जाते हो तब उसके बाद मैं तुम्हें यहाँ से जिंदा जाने दूंगा। लेकिन असल में वो बॉडी डीमन इनकी बात मानने के लिए रेडी नहीं होता और फिर अचानक से वो अपने पावर का यूज करके इनके पीछे वाले बैरियर को तोड़ देता है। लेकिन अब इसी के साथ वो इन सभी के ऊपर काफी गुस्सा भी हो गया था और इनको मारने के लिए अपने बहुत सारे स्पीयर का यूज करके इन पर अटैक कर देता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओचेन को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और फिर वो शायर से कहता है कि तुम भी सर्कुलर स्वॉर्ड इंटेंशन का यूज करने के लिए रेडी हो जाओ। इसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों एक साथ मिलकर इस टेक्निक को एक्टिवेट कर लेते हैं, जिसका यूज करके इन्होंने बॉडी डीमन के अटैक को बहुत ही आसानी से डिस्ट्रॉय कर दिया था और अब इसी के साथ वे दोनों तरफ से इसके ऊपर अटैक करने के लिए आ गए थे। लेकिन अब इस तरह से इनके अटैक के सामने वो बॉडी डीमन भी कुछ नहीं कर पाता और इस तरह से वे दोनों इसे भी मारने में कामयाब हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस बात से कमांडर लू पूरी तरह से हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि उन दोनों ने एक साथ मिलकर तो लेवल सेवन वाले दो डीमन को मार दिया। लेकिन अब इतने देर तक फाइट करने के वजह से हाओयू की एनर्जी थोड़ी सी कम हो गई थी, इसीलिए वो फिर से रेस्ट करने के लिए चला जाता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि अपने लीडर के मौत से बाकी डीमन काफी गुस्सा हो गए थे और अब इसीलिए वो इनसे इसका बदला लेना चाहते हैं। तब यह देख हाओचेन भी अपने सभी लोगों से कहता है कि तुम इनको किसी तरह से ब्लॉक करो, जिसके बाद हम देखते हैं कि वे सब इसकी बात मानकर इनके साथ में फाइट करने लगे थे और इस तरह से वो इनको आगे जाने से रोक रहे थे। लेकिन अब इसी के साथ वे बहुत अग्रेसिव तरीके से इनके ऊपर अटैक करने लगे थे ताकि वे किसी भी तरह से इनसे अपने लीडर के मौत का बदला ले सकें। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि प्रिंसेस का स्पेल भी अब पूरी तरह से कंप्लीट हो गया था, जिसके बाद इसके अंदर से बहुत ही खतरनाक डिमोनिक पावर बाहर आने लगती है और अब इसके वजह से वे डीमन भी इसके सामने कुछ नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि हाओचेन भी इसके पावर को देख पूरी तरह से हैरान हो गया था, क्योंकि इसका डिमोनिक ऑरा सच में बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि प्रिंसेस भी इसके पावर का यूज करने के लिए रेडी हो जाती है और फिर वो जैसे ही इसके पावर का यूज करने लगती है, कोई भी डीमन इसके पावर के सामने नहीं टिक पाता और इसके अलावा हम देखते हैं कि इसके सामने बाकी लोगों की हालत भी काफी खराब होने लगी थी, क्योंकि असल में अब इनके बॉडी के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर क्रिएट हो गया था और इनको ऐसा लग रहा था कि यह कोई लेवल नाइन वाले पावर का प्रेशर है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब इसके पावर के वजह से वे डीमन भी काफी डर गए थे और फिर वे कहने लगते हैं कि यह तो असल में लॉर्ड अगेरस की ब्रेथ है और फिर इसीलिए वो अपनी जान बचाकर तुरंत यहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो प्रिंसेस फिर से अपने किसी पावर का यूज करने लगती है, जिसके मदद से वो इन डीमन के एनर्जी को खींचने लगी थी। और अब इसी के साथ हम देखते हैं कि इसके वजह से इनको काफी दर्द होने लगा था, लेकिन अब काफी कोशिश करने के बाद भी वे इसमें से खुद को आजाद नहीं करा पाते। और फिर अचानक से वो प्रिंसेस इनको एक एक करके बहुत ही अजीब तरीके से मारने लगती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से बाकी लोग भी पूरी तरह से हैरान हो गए थे और इनको भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार यह है क्या। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सीमा सियान भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि यह तो असल में लेवल नाइन वाला फॉरबिडन स्पेल है, जो कि अपने रेडियस में आने वाले सभी डीमन को एक झटके में मार रहा है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि प्रिंसेस इस पावर का ज्यादा टाइम के लिए यूज नहीं कर पाती और फिर कुछ देर के बाद अचानक से वो बेहोश होकर गिरने लगती है, जहां पर सियाओ इसे नीचे गिरने से रोक लेती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि फॉरबिडन स्पेल भी अब यहाँ से गायब हो गया था और फिर कमांडर लू हाओचेन से पूछता है कि अब हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए। लेकिन तभी हाओचेन प्रिंसेस और सियाओ की तरफ देखता है और इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आप इसके अगले एपिसोड के लिए एक्साइटेड हो तो कमेंट करके जरूर बताना।